Welcome to Roshi Hayat kitchen. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे fruit Chaat. बहुत ही healthy recipe है, न्यूट्रिशन से भरी हुई रेसिपी है ये और बनाने में बहुत ही आसान, बहुत ही टेस्टी है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। तो चलिए इस fruit Chaat को बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो fruit Chaat बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 1 कप सरदा ले लिया है, 1 कप मैंने यहाँ पर पपीते का लिया है, 1 कप ही मैंने यहाँ पर अमरूद लिए हैं और 1 कप मैंने यहाँ पर ग्रीन वाला जो एप्पल होता है ना वो भी ले लिया है, 1 कप वाटरमेलन्स लिए हैं और ग्रेप्स मैंने दोनों ब्लैक वाले ग्रीन वाले होते हैं वो लिए हैं। यहाँ पर सबसे अच्छी बात यह है कि फ्रूट्स का वेरिएशन आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं या जो भी आपको पसंद है फ्रूट्स या जो भी आपके घर में अवेलेबल है यहाँ पर आप उसका यूज़ कर सकते हैं। 2 बनाना ले लिए हैं, आधा मैंने यहाँ पर अनार लिया है आधा कप, एक मैंने संतरा लिया है उसको इस तरह से कट कर लिया है, इसके बीज निकाल दिए हैं और 1 कप लिया है मैंने यहाँ पर सेब। इन सारी चीज़ों को मैंने बहुत ही अच्छे से पहले वॉश कर लिया और उसके बाद में इसको इस तरह से मैंने कट कर लिया है। आप यहाँ पे अपने पसंद के कोई भी फ्रूट्स ले सकते हैं, आप जो आपको पसंद हो या आपके बच्चों को पसंद हो यहाँ पर आप उसका यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी रेसिपी और बहुत ही झटपट सी रेसिपी है और कलरफुल रेसिपी है, तो इसको तो देखते ही खाने का मन कर जाता है। और मैंने सारी जितने भी फ्रूट्स थे सबको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर दिया है और इसमें डालेंगे हम 5 बड़े चम्मच मैंने पाउडर शुगर ली है, यानी पिसी हुई चीनी, मैंने नॉर्मल चीनी ली घर में जो होती और उसको ग्राइंड कर लिया। तो इस तरह से पाउडर शुगर बनके तैयार हो गई है। और इसमें डालेंगे 1 बड़ा चम्मच हम चाट मसाले का डालेंगे और इसके साथ ही डालेंगे यहाँ पर 1 बड़ा चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, क्योंकि जब Chaat बन रही है तो ज़ीरे पाउडर का डालना तो इसमें लाजमी है। और बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट के लिए मैं इसमें डालूंगी आधा मैंने नींबू का रस लिया है वो डाल देंगे हम। अगर आपको थोड़ा सा खट्टा ज़्यादा पसंद है तो आप यहाँ पर 1 नींबू का रस भी डाल सकते हैं। यहाँ पर आप पाउडर शुगर को अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी ऐड कर सकते हैं। ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा डाल दीजिए, वैसे इतना काफ़ी रहता है क्योंकि फ्रूट्स जो होते हैं वो ऑलरेडी मीठे होते हैं। और अब इन सारी चीज़ों को हमें बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है, क्योंकि इसमें जितना भी हमने सामान डाला है ना, चाट मसाला, पाउडर शुगर, वो सारे फ्रूट्स के ऊपर अच्छे से कोट हो जाने चाहिए। और ये देखिए, ये आप देख रहे हैं ये बिल्कुल अच्छे से कोट हो गया है, fruit Chaat बनके हमारी तैयार है। और अब इसको हम करेंगे सर्व। और ये देखिए मैंने इसको सर्व कर दिया है एक बाउल में। और जो देखिए मैंने इसमें जो तरबूज को काटा था ना, उस तरबूज को मैंने एज ए बाउल भी सर्व किया है। कितना ज़बरदस्त लग रहा है, क्योंकि जब fruit Chaat है और इस तरह से फ्रूट्स के अंदर ही इसको जब सर्व किया जाता है तो बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। देखा आपने कितनी टेस्टी और कितनी झटपट बनने वाली रेसिपी है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। I hope आपको और आपकी फैमिली में रेसिपी सबको बहुत पसंद आएगी। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है और बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद होता है। और जब इस तरह से आप उनको सर्व करके देंगे ना तो वो तो चट कर जाएंगे। इसके बहुत ही मज़े की रेसिपी है।
तो मेरे इस नई टेस्टी और healthy recipe को आप ज़रूर ट्राई कीजिए, अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें वेरिएशन कीजिए और इसको सर्व कीजिए। तो I hope आपको और आपकी फैमिली में रेसिपी सबको बहुत पसंद आएगी। और मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे जो थम्स अप का बटन है उस पर क्लिक कीजिए। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो साथ वाला रेड बटन दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। इसके साथ ही बेल आइकन के बटन पर भी क्लिक कीजिए। ऐसा करने से मेरे वीडियो से रिलेटेड जो भी नोटिफिकेशन है वो आपको सबसे पहले मिलेगा। तो चलती हूँ मैं एक नई रेसिपी के साथ में, फिर मुलाकात होगी इंशाल्लाह। तो दुआओं में याद रखिए। Thank you for watching my video. अल्लाह हाफिज़। Love you all.